हेलो गाईज वेल्कम बेक तो माई यूटूब चैनल दोस्तों आज आप लोग को बाताने वाला मीग वेल्डिंग का धूवा जो होता है बहुत ही डेंजर होता है उसे कैसे पंचा जाए तो चलिए वीडियो के स्टार्ट करते हैं लाश्ट तक जो रो देखिया और जो नहीं है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए गा और वेल्डिंग से रिलेटर जितना वीडियो डालेगा आप लोग पहुंचेगा तो चलिए वीडियो के स्टार्ट करते हैं तो गाईज आए जानते हैं इसके बारे में यह है फिल्टर मास्क के तो यह काफी यूसफुल होन सब्सक्राइब कर लिए तो यह कभी भी आप लोग वेल्डिंग मारें तो यह पहां कर मारें यह जो होता है नरम प्लास्टिक का पूरण नरम है शामला जैसा यह नरम होता है तो आप लोग यह पहन के मार सकते हैं और कि यह पहला चीख हुआ और दूसरा चीख है अगर हम लोग बेल्डिंग मार रहे हैं तो अपने आगे या पीशे ब्लोवर जो होता है फैन ब्लोवर फू लगा के अगर बेल्डिंग कंटिन्यू कर सकते हैं ताकि उससे धूआ अपने शेहरे पे नहीं जाएगा और धूआ अंदर जाने का चांस नहीं दाएगा तो यह राफ लोवर बाहर समें लेकाया हूं तो तो गाइस यह फ्लोवर इसको अगर बेल्डिंग कंटिन्यू करने तो उदर साइड में लगा दे ब्लोवर था कि अगर हम लोग सांस लेते हैं तो उसमें दिकर पासानी कुछ नहीं र ब्लोवर नहीं है तो टेबल फेन भी लगा सकते हैं बेल्डिंग करके अगर रूम पर जा रहे हैं तो थोड़ा सा ग्रम पानी कर लें ग्लास और उसमें निम्बू थोड़ा डाल लें और उसको खाली पेटे पी लें उसके बाद से 10-15 मिटा अरेश्ट करके उसके बाद से खाना का इससे जो सरी गंद जो कच्ड़ा राता है गंदी जो गया हुआ है वो बाहर निकल जागा नहीं तो और दूसरा है जो मिठा होता है गूंड उसका उप्यों की जिएगा तो चलिए दोस्तों वीडियो का अब खत्म करते हैं जो नहीं है मेरे सेनल को फटाफर सब्स